हेलो फ्रेंड्स, मैं सुधीर स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल ScoreMax पर। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी MCO-4 की BLOCK-4 Economic Environment के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो इस ब्लॉक के अंदर आपके टोटल 5 यूनिट्स थी, जिसकी वजह से ये ब्लॉक काफ़ी लंबा हो गया था। तो इसकी वजह से इस ब्लॉक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो पार्ट 1 आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट 2। तो सबसे पहला आपका जो क्वेश्चन आता है इस पार्ट के अंदर कि मॉनेटरी पॉलिसीज क्या होती हैं और उनके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं। तो अगर हम मॉनेटरी पॉलिसीज की बात करें तो हमारी गवर्नमेंट कह सकते हैं एक कॉम्प्रिहेंसिव सिस्टम का यूज़ करती है हमारी मनी सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए, या फिर ये देखती है कि हमारे पास जो सेंट्रल बैंक के पास क्रेडिट की अवेलेबिलिटी है वो कितनी अवेलेबिलिटी होगी, किस रेट पर वो क्रेडिट देंगे लेंगे, मतलब इन तरह के जो भी मेजर्स को रेगुलेट करने के लिए जिन भी सिस्टम का यूज़ करती है उसी को हम क्या कहते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी। इसकी मदद से ही हमारी गवर्नमेंट जो इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऑब्जेक्टिव्स होती हैं उनको पूरा कर पाती है। तो अगर हम बात करें कि ऑब्जेक्टिव्स क्या-क्या होते हैं हमारे मॉनेटरी पॉलिसीज के अंदर, तो सबसे पहला आपका जो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है प्राइस स्टेबिलिटी। अब प्राइस स्टेबिलिटी के अंदर बात करेंगे, हमारी गवर्नमेंट का मेन एम होता है कि हमारी जो करेंसी की वैल्यू होती है उसको स्टेबल रखा जा सके, क्योंकि अगर वो इन्फ्लेशन में जाएगी तो भी हमारी इकोनॉमी पर इफेक्ट देखने को मिलेगा उसका, और अगर डिप्रेशन में जाएगी तो भी हमारी इकोनॉमी पर उसका इफेक्ट होगा। तो कोशिश यही होती है हमारी गवर्नमेंट की कि इस तरह की मॉनेटरी पॉलिसीज को रेगुलेट किया जाए, बनाया जाए, जिसके थ्रू कि हम अपनी कंट्री के प्राइस स्टेबिलिटी को रेगुलेट कर सकें, मेंटेन कर सकें। इसके अंदर हमारी गवर्नमेंट देखती है कि किस तरह हम अपनी कंट्री के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ा सकें, एम्प्लॉयमेंट को बढ़ा सकें और ट्रेड एंड कॉमर्स को प्रमोट कर सकें। दूसरा होता है आपका healthy balance of balance of payment, या कह सकते हैं healthy balance in balance of payment. तो अगर हम बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात करें, बैलेंस ऑफ पेमेंट होता क्या है? एक साल के अंदर हमारी कंट्री दूसरी कंट्रीज के साथ इकोनॉमिक या नॉन इकोनॉमिक किसी भी तरह की अगर ट्रांजेक्शन करती है तो वो सारी किसमें रिकॉर्ड होती है, बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर। मतलब एक साल के अंदर हमारी कंट्री की दूसरी कंट्री के साथ जो भी ट्रांजेक्शन होती है उसे हम बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। अगर हम बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है तो हमारा इंपोर्ट कम हो जाएगा, अगर हमारा इंपोर्ट कम होएगा तो एक तरह से कह सकते हैं हमारा सरप्लस हो जाएगा बैलेंस ऑफ पेमेंट। और अगर हमारा इंपोर्ट ज़्यादा होता है, एक्सपोर्ट कम होता है, तो उस कंडीशन में हमारा डेफिसिट में चला जाएगा बैलेंस ऑफ पेमेंट। तो हमारी गवर्नमेंट का काम है कि इस तरह की मॉनेटरी पॉलिसीज को डेवलप करे जिसके थ्रू कि वो अपने बैलेंस ऑफ पेमेंट को बैलेंस रख सके या उसका जो बैलेंस होता है उसको हेल्थी मेंटेन कर सके। नेक्स्ट है full employment and maximum feasible output. Third government का जिसमें एम होता है, ऑब्जेक्टिव होता है मॉनेटरी पॉलिसीज को डेवलप करने अंदर कि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी कंट्री के अंदर एम्प्लॉयमेंट को बढ़ा सके, किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया जा सके, क्योंकि गवर्नमेंट के पास जो भी अपॉर्चुनिटीज है उनको मैक्सिमम यूज़ कर सकती है, कर रही है। लेकिन उसके साथ ही किस तरह हम प्राइवेट इन्वेस्टर्स को इंक्लूड करें कि वो अपना आके कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट करें, अपने अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाएं, अपने एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने में हेल्प करें।
नेक्स्ट होता है आपका high rate of economic growth. किस तरह हमारी जो इकोनॉमी है वो हाई रेट के साथ, हाईएस्ट रेट के साथ डेवलप हो, तो कौन कौन सी एक्टिविटीज़ वहाँ पर की जा सके, उन एक्टिविटीज़ को किस तरह रेगुलेट किया जा सके, किस तरह कंट्रोल किया जा सके, तो ये सारे हमारे मेन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं मॉनेटरी पॉलिसीज़ के। नेक्स्ट आपका define the small scale industries, explain the role and importance of small scale industries in developing country like India. तो अगर हम बात करते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ की, तो ये अगर हम बात करें कि किस किस कंट्री में कितनी है, किन के अंदर इनको क्या रूल्स रेगुलेशंस सब कुछ दिए गए हैं, तो इंडिया के अंदर हम अगर बात करें 2000 से पहले की, तो उस टाइम पे क्या था, इनका जो इंपॉर्टेंस था, इनको जो राइट्स थे, इनको इतना कह सकते हैं प्रेफरेंस नहीं दी जाती थी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को। अब स्मॉल स्केल जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं, इनका जो साइज होता है छोटा होता है, इनका प्रोडक्शन होता है वो भी कम होता है, और इसमें मैक्सिमम जितना भी काम होता है वो सारा हैंडमेड छोटे मात्रा में छोटे स्केल पर ही किसी प्रोडक्शन को करते हैं, तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। तो इसके अंदर हम बात करें कि हमारी गवर्नमेंट ने कौन कौन से रेजोल्यूशन लिए, कौन कौन से चेंजमेंट लेके आई, जिसके थ्रू की यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाया जा सके, इनके अंदर अपॉर्चुनिटीज को ग्रो किया जा सके, कि अगर अगर ये ग्रो होंगे तो हमारी कंट्री के अंदर कहीं ना कहीं जो इनकम होती है वो भी ग्रो होएगी, हमारा जो अपॉर्चुनिटीज है वो बढ़ेंगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, वेल्थ का जो लेवल होता है वो भी इंक्रीज होएगा, उसके साथ ही हमारी जो पर कैपिटा इनकम है वो भी इंक्रीज होएगी। तो हमारी गवर्नमेंट ने यहाँ पर बहुत सारे स्टेप्स लिए गए जिसके थ्रू की स्मॉल इंडस्ट्रीज को किस तरह डेवलप किया जा सके। तो अगर हम बात करेंगे कि इसके फेवर में कौन कौन से फेवर हैं आर्गूमेंट्स हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के, तो सबसे पहला है एम्प्लॉयमेंट आर्गूमेंट। अगर एम्प्लॉयमेंट की बात करें, अगर कोई भी इंडस्ट्री है, अगर आप उसको डेवलप करने में हेल्प करते हो, मतलब कोई भी इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री का मतलब यही है कि एम्प्लॉयमेंट। अगर इंडस्ट्री है तो वहाँ पर कैपिटल की नीड तो होगी होगी, लेकिन वहाँ पर हमें ह्यूमन रिसोर्स की भी नीड होगी। अगर ह्यूमन रिसोर्स की नीड होगी तो हो सकता है वो सारी की सारी अपना काम खुद नहीं कर पाएंगे, वो ह्यूमन रिसोर्स को वहाँ पर एक तरह से एम्प्लॉयमेंट देंगे। और जो भी हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज होती हैं, मैक्सिमम ये हमारी होती है लेबर इंटेंसिव, मतलब यहाँ पर मशीन्स वर्क बहुत कम होता है, लेबर वर्क ज़्यादा होता है। अगर लेबर वर्क ज़्यादा होगा तो उस कंडीशन में ये ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट को बढ़ाएंगी। दूसरा होता है द इक्वलिटी आर्ग्यूमेंट। अगर हम इक्वलिटी की बात करें इसके अंदर इनकम की, तो स्मॉल स्केल जो इंडस्ट्रीज होती हैं इनके अंदर इनकम होती है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है हमारे अमंग पार्टनर्स के अंदर, अमंग मेंबर्स के अंदर, जो कि इन इंडस्ट्रीज को चला रहे होते हैं। ये नहीं है कि किसी एक ग्रुप के पास बहुत ज़्यादा इनकम चली जाए और एक के पास कम आ जाए, तो इनकम में कह सकते हैं जो प्रॉफिट होता है वो सभी के अंदर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है। नेक्स्ट आपका द लेटेंट रिसोर्सेज आर्ग्यूमेंट। अब इसमें होता है कि अपने रिसोर्सेज को मैक्सिमम यूज कर सकते हैं, यूज करते हैं, इफेक्टिवली उनका यूटिलाइजेशन भी करते हैं, क्योंकि ये उन्हीं चीज़ों का यूज करते हैं जो कि उनके पास इजीली अवेलेबल होती हैं, क्योंकि उनके पास इतनी कैपिटल नहीं होता, इतना रिसोर्स नहीं होता कि बाहर से टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट कर सके, मशीन्स को परचेज कर सके या रॉ मटेरियल को परचेज कर सके। तो ये अपने रिसोर्सेज का ही मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करते हैं अपने प्रोडक्शन के लिए।
नेक्स्ट आपका the decentralisation argument. The decentralisation की बात करें, इसके अंदर हम देखते हैं कि इसमें ये कोई नहीं होता कि कोई एक ही सिंगल प्लेस से इन सभी कॉटेज इंडस्ट्रीज को रेगुलेट करता है, इनके वर्क को कंट्रोल करता है। हर जगह अलग अलग स्मॉल टाउन्स में अलग काम हो रहा है तो रूरल एरियाज में अलग काम होगा। हो सकता है एक कस्बे में अलग काम हो तो दूसरी ट्राइब्स में अलग काम हो। मतलब इनका जो सेंट्रलाइजेशन होता है वो डिसेंट्रल फॉर्म में होता है, मतलब कोई एक ही स्पेसिफिक पर्सन इन सभी को कंट्रोल नहीं करता। तो हमने देखा कि किस तरह हमारा जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है किस तरह हेल्प करती है किसी भी कंट्री की। अगर हम इंडिया के अंदर बात करें तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा बड़े मात्रा में देखी जाती है और 2000 के बाद हमारी गवर्नमेंट ने खासा फोकस किया कि इनको किस तरह हेल्प प्रोवाइड की जा सके इनके रॉ मटेरियल के अंदर, इनकी टेक्नोलॉजीज के अंदर, इनको कह सकते हैं कोई अगर परचेज करनी तो वहाँ पर उन्हें सब्सिडी प्रोवाइड करी जा सके, इनको लैंड प्रोवाइड किया जा सके। हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं कि जिस तरह की एनकरेज किया गया है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को डेवलप होने में। नेक्स्ट आपका what kind of assistance National Small Industries Corporation NSIC provides to small scale industries. कि हमारी जो कंट्री के अंदर जो एक एसोसिएशन है National Small Industries Corporation NSIC, किस किस तरह के कह सकते हैं असिस्टेंस प्रोवाइड करती है हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को। तो जैसे मैंने पिछले क्वेश्चन में बात करी थी कि हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सारे स्टेप्स करे हैं, रेजोल्यूशंस लेकर आई है जिसके थ्रू की वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की हेल्प करती है, उनको असिस्टेंस प्रोवाइड करती है। तो एक तरह से एक कमेटी है, एक कॉर्पोरेशन है जिसको कि हमारी गवर्नमेंट ने डेवलप किया है। इनका मेन पर्पस यही है कि हमारी जो भी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हैं उनको असिस्टेंस प्रोवाइड करना। तो असिस्टेंस किस किस फॉर्म में प्रोवाइड करते हैं, तो सबसे पहला है आपका कंपोजिट लोन टर्म स्कीम्स। अब बात करते हैं लोन्स की। अगर कोई भी इंडस्ट्री को सेटअप करता है, स्टार्टअप करना चाहता है, इंडस्ट्री के अपने काम को स्टार्ट करना चाहता है, स्मॉल स्केल है, मतलब किसी भी लेवल पे काम है, तो सबसे पहले उसे नीड होती है लोन की, फाइनेंस की, कैपिटल की। क्योंकि आपको लैंड की भी नीड पड़ेगी, आपको बिल्डिंग्स की नीड पड़ेगी, मशीनरी की, इक्विपमेंट्स की, वर्किंग कैपिटल्स की, रॉ मटेरियल्स की भी। तो इन सभी के साथ अगर आप इन सभी, इन सभी का आपको नीड है तो इसके लिए आपको कैपिटल होना जरूरी है। तो हमारा जो ये एसोसिएशन है, कॉरपोरेशन है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए कह सकते हैं कि रीजनेबल प्राइस पर उन्हें लोन अवेलेबल करवाता है। दूसरा होता है रॉ मटेरियल असिस्टेंस। अब रॉ मटेरियल की बात करें, क्योंकि हमारे पास जो भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, एमएनसीज हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो मैक्सिमम कुछ ऐसे रॉ मटेरियल्स हैं जो कि इन्हें भी चाहिए और उन एमएनसीज को भी चाहिए। तो क्या करते हैं, अगर कोई मटेरियल लिमिटेड है तो उन्हें हमारी एमएनसीज परचेज कर लेती हैं, बड़ी बड़ी कॉर्पोरेशंस परचेज कर लेती हैं, फैक्ट्रीज परचेज कर लेती हैं। तो हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ को भी, या यूँ कहें कि हमारा जो कॉर्पोरेशन है इस चीज़ को भी इंश्योर करता है कि हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को उनका जो भी रॉ मटेरियल है वो ईजिली अवेलेबल हो। अगर वो स्केयर है तो इसका इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सके हमारी जो बड़ी इंडस्ट्रीज और छोटी इंडस्ट्रीज हैं उन सभी के बीच में। नेक्स्ट आपका marketing support programs. Marketing support programs के अंदर आप ये कह सकते हैं पाँच से छह तरीके के आते हैं कि किस तरह उनको मार्केटिंग सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है हमारी गवर्नमेंट के थ्रू। तो इसके अंदर सबसे पहला आता है आपका इंटीग्रल मार्केटिंग प्रोग्राम। तो इसके अंदर देखते हैं कि उनके जो प्रोडक्ट की क्वालिटी होगी वो किस तरह की होनी चाहिए, उनका क्या स्टैंडर्ड होना चाहिए, किस तरह वो अपनी क्वालिटी को कंट्रोल कर सके, इन सभी के बारे में उन्हें बताया जाता है, उनको अवेयर किया जाता है, एजुकेशन दी जाती है। नेक्स्ट आपका टेंडर मार्केटिंग। टेंडर मार्केटिंग के अंदर बात करते हैं कि अगर वो कोई काम कर रहा है तो किस तरह उनको टेंडर प्रोवाइड किया जा सके, किस तरह उनको कॉन्ट्रैक्ट को हासिल करने में या उनको किस तरह टेंडर्स या उनको कह सकते हैं कॉन्ट्रैक्ट दिलवाए जाएँ। तो इस का, इन सभी के लिए भी काम करता है हमारा ये ऑर्गेनाइजेशन या एसोसिएशन। तीसरा आपका इंटीग्रेटेड मार्केटिंग सपोर्ट्स। अब मार्केटिंग सपोर्ट्स के अंदर हम बात करेंगे कि किस तरह वो अपने प्रोडक्ट्स को बायर तक पहुंचाएँ, किस तरह वो सप्लाई करें, किस तरह उनकी जो पेमेंट का मैकेनिज्म है वो काम करेगा। मतलब इसके लिए जो भी एक मैकेनिज्म को तैयार करना होता है उसको भी हमारा काम तैयार करती है हमारा ये ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट आपका गवर्नमेंट स्टोर्स परचेज प्रोग्राम्स। और इसमें होती है हमारी गवर्नमेंट कि अगर कोई हमारे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है और उन्होंने कह सकते हैं प्रोडक्शन कर रहे हैं और उन्हें सेल्स में प्रॉब्लम होती है, तो वहाँ पर हमारी गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है या हमारी गवर्नमेंट वहाँ पर इस तरह काम करती है कि वो उनके सभी प्रोडक्ट्स को एक साथ परचेज कर लेती है बल्क में, फिर उनके बाद ही गवर्नमेंट उन प्रोडक्ट्स को सेल करती है। तो इस कह सकते हैं यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट उनके प्रोडक्ट्स को परचेज कर कर अपने पास रख लेती है बल्क स्टोर में। नेक्स्ट आपका सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन स्कीम। अब अगर कोई भी कह सकते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है तो उनकी जो रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है बहुत ज़्यादा सिंपल रखा गया है, सिंगल रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है, उसके बाद ही आप इन इंडस्ट्रीज़ के अंदर एंटर कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपकी प्रोसेसिंग ही बहुत लंबी चौड़ी कर दी जाएगी तो बहुत कम लोग उसके अंदर एंटर होंगे, उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे। अगर आपको उसके अंदर एंटर करने की, उसके रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस भी सिंपल है तो हो सकता है वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर्स को, ज़्यादा से ज़्यादा एंटरप्रेन्योर्स को एनकरेज करे उस सेक्टर्स के अंदर एंटर करने के लिए। और लास्ट आपका मार्केटिंग सपोर्ट होता है एक्सपोर्ट असिस्टेंस। अब एक्सपोर्ट असिस्टेंस के अंदर देखते हैं कि अगर कोई ऐसा हमारा प्रोड्यूसर है वो इस तरह के प्रोडक्ट्स को डेवलप कर रहा है जो कि इंटरनेशनल लेवल पर उसकी डिमांड है, तो किस तरह उसके प्रोडक्ट को इंटरनेशनल लेवल पर पहुंचाया जाए, इंटरनेशनल मार्केट में उस प्रोडक्ट को किस तरह तक पहुंचाया जा सके, उसके लिए जो भी असिस्टेंस की नीड होती है, जो भी असिस्टेंस चाहिए होता है उन स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज वालों को ये प्रोवाइड करती है हमारी ये ऑर्गेनाइजेशन। तो आपने देखा कि किस किस तरह ये हेल्प करते हैं हमारी गवर्नमेंट हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज की। अब नेक्स्ट है आपका What are the various programs and schemes that are initiated by governments for the development of small scale industries? कि हमारी गवर्नमेंट कौन कौन से प्रोग्राम्स चलाए हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट के लिए। तो हमारे पास यहाँ पर कुछ प्रोग्राम्स हैं। तो सबसे पहला है कि reservation of items for production. अब कुछ ऐसे आइटम्स को कह सकते हैं रिजर्व कर दिया गया है कि इनका प्रोडक्शन सिर्फ हमारे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज ही करेंगी। क्योंकि अगर हम बात करते हैं किसी बड़ी फर्म्स की, बड़ी कॉर्पोरेशन की, बड़ी इंडस्ट्रीज की, अगर वो भी उसी का प्रोडक्शन करती है और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज भी उसका प्रोडक्शन करेंगी तो कहीं ना कहीं उनकी जो प्राइस वैल्यू उसमें भी फर्क रहेगा, उनकी जो क्वालिटी है उसमें भी इफेक्ट, फर्क देखने को मिल सकता है। और अगर हम बात करें बड़ी जो फर्म्स होती हैं, कॉर्पोरेशन होती हैं, इंडस्ट्रीज होती हैं, उनके पास हर तरह के बेटर रिसोर्सेज होते हैं, तो कहीं ना कहीं वो एक तरह से नुकसानदेह साबित होती हैं, हार्मफुल साबित होती है हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए। तो यहाँ पर टोटली कह सकते हैं हमारे पास 814 एक तरह से हमारे पास आउटपुट्स हैं या हमारे पास प्रोडक्ट्स हैं जिनको रिजर्व कर दिया गया है स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के लिए। नेक्स्ट आपका reservation of item for excluding purchasing from small sectors. अब यहाँ पर कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जिनको कि गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया है कि आप इन प्रोडक्ट्स को, इन कह सकते हैं इन गुड्स को सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से ही परचेज करोगे। मतलब गवर्नमेंट की एक तरह से ड्यूटी लगा दी कि अगर गवर्नमेंट को इनका प्रोडक्शन परचेज करना है तो ये गवर्नमेंट इन सभी प्रोडक्ट्स को इन स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से ही परचेज करेगी। नेक्स्ट आपका इंसेंटिव्स इन बैकवर्ड एरियाज। अब बैकवर्ड एरियाज में इंसेंटिव्स भी देने को स्टार्ट करा गवर्नमेंट ने कि अगर कोई इस सेक्टर्स में काम करता है तो उसको ईजिली फाइनेंस प्रोवाइड किया जाएगा, सब्सिडी पर उसको कैपिटल प्रोवाइड करी जाएगी, उसके साथ ही उसका जो लाइसेंस होता है उन सभी के अंदर भी उसे रिबेट दी दी जाएगी। तो इंसेंटिव्स की तरफ बात करते हैं बैकवर्ड एरियाज में। नेक्स्ट आपका सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी एग्जेम्पशन। इसके साथ ही आपकी जो सेंट्रल एक्साइज होती है, अगर कोई भी हमारी स्मॉल, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज काम करती है तो उसके लिए हमारा जो सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी होती है उसके अंदर भी एग्जेम्पशन दी गई हैं। नेक्स्ट आपका ancillary development of sub contracting exchange. अब इसके अंदर देखते हैं कि हमारा जो एंसिलरी डेवलपमेंट होता है उसके अंदर सब कॉन्ट्रैक्ट का, उसको भी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है हमारी गवर्नमेंट इन स्मॉल इंडस्ट्रीज को। इनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करी जाती है कि हमारे पास कौन से वेयर हाउस में कितनी कैपेसिटी है उनकी स्मॉल स्केल यूनिट्स के लिए, या क्या उनका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको किस तरह ईजिली बनाया जा सके। नेक्स्ट आपका programmes on environment and quality management. इसके साथ ही हमारा जो सिडबी है उसने बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स को इंट्रोड्यूस किया है जो कि उनको अवेयरनेस प्रोवाइड करता है, अवेयर, उनके बीच में कह सकते हैं एक तरह से क्रिएट करता है अवेयरनेस कि उनके प्रोडक्ट किस तरह उनके इन्वायरमेंट को इफेक्ट पहुंचाते हैं, क्वालिटी किस तरह होनी चाहिए प्रोडक्ट्स की, किस तरह वो अपने इश्यूज को मैनेज कर सकते हैं, इन सभी के बारे में। नेक्स्ट आपका इंडस्ट्रियल स्टेट प्रोग्राम्स। अब इंडस्ट्रियल स्टेट प्रोग्राम्स के अंदर हम बात करेंगे। The industrial estate programs were implemented to encourage promotion and development of small scale industries in 1955. तो इसके अंदर देखा गया था कि स्टेट्स के अंदर किस तरह स्मॉल इंडस्ट्रीज को डेवलप किया जा सके, उनको लिए उनको एनकरेज किया जा सके, उनके प्रमोशन में हेल्प करी जा सके, तो इसके लिए इस प्रोग्राम को चलाया गया था। तो ये हमारे कुछ मेजर स्टेप्स हैं जो हमारी गवर्नमेंट ने लिए हैं for the development of small scale industries. Next आता है what do you mean by liberalisation. State the various factors that necessitates liberalisation of economy in India. और और के अंदर आपका चॉइस में क्वेश्चन आ सकता है, list four arguments in favour of liberalisation measure. Liberalisation होता क्या है और कौन-कौन से फैक्टर्स की वजह से इंडिया के अंदर लिबरलाइजेशन को लाना पड़ा। तो अगर हम लिबरलाइजेशन की बात करते हैं तो हम बात करते हैं किस तरह हम अपनी पॉलिसीज को लिबरल करें in the perspective of trade. Liberalisation is the removal of excessive regulatory framework of control and licensing to ensure flow of trade and technology from the boundaries of nation. कि हम अपनी कंट्रीज की बाउंड्रीज को छोड़कर दूसरी कंट्रीज के साथ किस तरह अपने ट्रेड को कर सकें, इसी फ्लो में स्मूथली हमारा रन हो सके ट्रेड दूसरी कंट्रीज के साथ, हमारी टेक्नोलॉजी शेयर हो सके दूसरी कंट्रीज के साथ without any restrictions, without any regulations. तो उन सभी रेस्ट्रिक्शंस को हटा देना ही एक तरह से कहलाता है आपका liberalisation. This process promise that there is no two way flow of information, goods and services from the different nations to allow the growth and development benefits both the nation.
तो इसमें हम देखते हैं कि अगर जो लिबरलाइजेशन है ये नहीं है कि सिर्फ आपकी कंट्री के लिए ही बेनिफिशियल होता है, क्योंकि अगर आप लिबरल पॉलिसीज़ को अपनाते हो, इंडिया के अंदर 1991 के अंदर आपकी लिबरलाइजेशन की पॉलिसी को अडॉप्ट किया गया था, उसके बाद ही हमारी जो इकोनॉमी को ओपन कर दिया गया था ओवरऑल वर्ल्ड के मार्केट्स के लिए, ओवरऑल वर्ल्ड की कंपनीज के लिए। अगर लिबरलाइजेशन होता है किसी कंट्री के अंदर तो वहाँ पर दूसरी दूसरी कंट्री से ईजिली ट्रेड किया जा सकता है। हम ओवरऑल वर्ल्ड को एक ग्लोबल विलेज की तरह देखते हैं, टेक्नोलॉजीज का ट्रांसफर होता है, दूसरी दूसरी कंट्रीज का जो इन्वेस्टमेंट होती है वो भी होती है। अगर हम इंडिया के अंदर बात करें कि इंडिया के अंदर कौन कौन से फैक्टर्स थे जिनकी वजह से लिबरलाइजेशन को लाना पड़ा, क्योंकि 1919 के अंदर देखा गया कि अब हमारी जो इंडस्ट्रीज थी उनकी जो प्रोडक्ट क्वालिटी थी वो इतनी अच्छी नहीं थी कि जो कि हमारे बेसिक स्टैंडर्ड्स को डेवलप कर सकें। एक तरह से मोनोपोली क्रिएट होती जा रही थी हमारी मार्केट्स के अंदर। अब जो भी सप्लायर्स थे, जो भी कह सकते हैं मैन्युफैक्चरर्स थे, वो अकेले थे उस प्रोडक्ट के। और वो देख रहे थे कि उनकी इकोनॉमी में कोई और उस प्रोडक्ट को डेवलप नहीं कर पा रहा है, यानी कोई उसको डेवलप नहीं कर रहा था, कोई उसका सेल्स आउटपुट नहीं दे रहा था। तो उन्होंने देखा कि अब सिर्फ वो अकेले ही उस कंट्री के अंदर है जो उसका प्रोडक्शन कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो उस चीज़ में देखने लगे उनकी जो क्वालिटी थी प्रोडक्ट्स की वो धीरे धीरे ख़राब होने लगी, कम होने लगी, उनके प्राइस बढ़ने लगे। तो एक तरह से कह सकते हैं इकोनॉमी के अंदर हमें जो रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं अपने जनरल पब्लिक को, किस तरह उनके बेसिक लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड को डेवलप किया जा सके, इंप्रूव किया जा सके, उसकी वजह से इस पॉलिसी को अपनाया गया था। इसके थ्रू क्या हुआ, अब हमारे पास दूसरी दूसरी कंट्रीज से एफडीआई आने लगी, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आने लगी, दूसरी कंट्रीज की जो फर्म्स थी हमारी कंट्री में आकर अपने इन्वेस्टमेंट को स्टैब्लिश करने लगी, अपने प्लांट्स को लगाने लगी। इसके साथ ही बात होती है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की। जब तक आपकी जो पॉलिसीज और लिबरल पॉलिसीज नहीं है, आप दूसरी कंट्रीज से टेक्नोलॉजी को भी ट्रांसफर नहीं कर सकते। लेकिन जब हमने बात करी लिबरलाइजेशन की, लिबरलाइजेशन के बाद क्या हुआ, हम दूसरी दूसरी कंट्री से जो भी उनकी बेनिफिशियल टेक्नोलॉजी थी उसको भी कंटिन्यू अपनी कंट्री में ट्रांसफर करने लगे, उनको अपनी कंट्री के अंदर तो कहते हैं इंपोर्ट करने लग गए। अब हमारे पास बहुत सारी हमारी टेक्नोलॉजी थी तो आउटडेटेड हो चुकी थी, उनको हमने रिप्लेस करा दूसरी कंट्री की टेक्नोलॉजीज के हिसाब से। जब हमारे पास आप कह सकते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजीज आ चुकी थी तो उसकी वजह से हम अपने रिसोर्सेज का एक तरह से एफिशिएंटली यूज़ करने लगे, हमारे आउटपुट बढ़ने लगे, हमारा जो लिविंग स्टैंडर्ड था वो इंक्रीज होने लगा, कस्टमर्स के पास या जनरल पब्लिक के पास चॉइसेस बढ़ने लगी, हमारे प्राइसेस थी प्रोडक्ट्स की वो कम होने लगे और हमारी जो क्वालिटी थी वो भी इंक्रीज होने लगी। तो ये कुछ रीजंस थे हमारे लिबरलाइजेशन के। नेक्स्ट आपका what are the various steps taken by the government of India for the globalisation of the Indian economy, कि हमारी गवर्नमेंट ने कौन कौन से स्टेप्स उठाए हमारी इंडियन इकोनॉमी को ग्लोबलाइज करने के लिए। तो सबसे पहला स्टेप था रिडक्शन ऑफ कस्टम ड्यूटीज, क्योंकि अगर आप अपनी कस्टम ड्यूटीज को ख़त्म कर दोगे, कम कर दोगे, तो दूसरी कंट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा आपकी कंट्री के साथ ट्रेड करना स्टार्ट करेंगे। तो अगर हम बात करते हैं नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंदर जो हमारा कस्टम ड्यूटीज़ थी वो थी 150 परसेंट थी, उनको 2002 और 2003 के अंदर कहाँ तक घटा दिया गया? 30 परसेंट तक। मतलब अगर पहले कोई आप कस्टम ड्यूटी में या आप कह सकते हैं आपका जो एक कमीशन हुआ करता, आप गवर्नमेंट को दिया करते, टैक्स दिया करते, वो 150 था, तो उस टैक्स को घटाकर कितना कर दिया गया था? सिर्फ 30 परसेंट कर दिया गया था। दूसरा था आपका रिमूवल ऑफ क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस। अब आपके जो क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस लगा रखे थे कंट्रीज ने, हमारी गवर्नमेंट ने, उन सभी रेस्ट्रिक्शंस को हमारी गवर्नमेंट ने हटा दिया गया, एबॉलिश कर दिया गया। अब किसी प्रोडक्ट के ऊपर कोई क्वांटिटेटिव रेस्ट्रिक्शंस नहीं लगा रखी थी। इसका तो एक तरह से हमारी इकोनॉमी को ओपन कर दिया गया था ओवरऑल वर्ल्ड की कंपनीज के लिए, उनकी कह सकते हैं मैन्युफैक्चरर्स के लिए। नेक्स्ट था आपका एडजस्टमेंट ऑफ एक्सचेंज रेट। अब हमारा जो एक्सचेंज रेट था उसको भी एडजस्ट करने के लिए हमारी गवर्नमेंट ने बहुत सारे कह सकते हैं यहाँ पर प्रोसीजर्स अपनाए, बहुत सारे मेजर्स करे जिसके थ्रू कि अपने अब वो एक्सचेंज रेट को रेगुलेट कर रही थी। इसके साथ ही आपका फैसिलिटेटिंग फॉरेन इन्वेस्टमेंट। हमारी गवर्नमेंट ने हमारी कंट्री के अंदर एफडीआई को भी परमिशन दे दी गई। एफडीआई जब परमिशन दे दी हमारी गवर्नमेंट ने, या कह सकते हैं दूसरी कंट्रीज की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को परमिशन दे दी गई, तो उसने भी कहीं ना कहीं बढ़ावा दिया ग्लोबलाइजेशन को। और लास्ट आपका एनकरेजिंग ऑफ फॉरेन टेक्नोलॉजी। तो वही पार्ट मैंने अभी जिससे पहले बताया कि फॉरेन टेक्नोलॉजी को एक तरह से जब हमारी कंट्री में आने की परमिशन दे दी गई थी, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की परमिशन दे दी गई थी, अगर कोई टेक्नोलॉजी आती है तो उसको सेफ्टी के लिए राइट्स होने चाहिए, उसके पेटेंट के लिए राइट होने चाहिए, उन सभी चीज़ों के लिए भी हमारी गवर्नमेंट ने रूल्स रेगुलेशंस को डेवलप कर लिया था, जिसके थ्रू की ग्लोबलाइजेशन को बढ़ावा दिया गया। नेक्स्ट आपका state the major achievements of Indian economy as an result of new economic policy of 1991। What lessons can be drawn from the experience of last 10 years. तो इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन से मेजर अचीवमेंट्स हैं हमारी इंडियन इकोनॉमी में जो कि हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी 1991 लाए थे उसके बाद। मतलब 1991 की जो हमारी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी थी उससे हमने क्या-क्या अचीव किया, क्या-क्या बेनिफिट्स हुआ उससे हमारी कंट्री को। तो अगर हम बात करते हैं कि क्यों ली गई थी पॉलिसीज, कौन कौन से मेजर्स थे इस पॉलिसी को इंट्रोड्यूस करने के लिए, तो वो हम बात करेंगे कि सबसे पहला था devaluation and convertibility of rupees. तो इसके अंदर बात करेंगे कि आपके जो ऑब्जेक्टिव होंगे कहीं ना कहीं वही हमारी अचीवमेंट भी बन जाती है, क्योंकि उन चीज़ों को अचीव करने के लिए, उन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए हम किसी पॉलिसीज को लेके आते हैं। इसके अचीवमेंट्स, इसके कह सकते हैं ऑब्जेक्टिव्स दोनों सेम ही रहेंगे। तो पहला था आपका devaluation and convertibility of rupees. हमारी जो करेंसीज की वैल्यू थी उसकी वैल्यू को धीरे धीरे डिवैल्यूएट किया गया। अगर हमारी करेंसी की जो वैल्यू है डिवैल्यूएट होएगी तो दूसरी कंट्रीज की जो कह सकते हैं कंपनीज है वो हमारी कंट्री में ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे। तो इसका रीज़न क्या था हमारी कंट्री के अंदर अपनी जो कन्वर्टिबिलिटी थी रुपीज़ की उसको डिवैल्यूएट करना, कि ज़्यादा से ज़्यादा दूसरी कंट्रीज़ को एक तरह से अट्रैक्ट किया जा सके हमारी कंट्री के अंदर ट्रेड के लिए, इन्वेस्टमेंट के लिए। दूसरा था आपका लिबरलाइजेशन ऑफ इम्पोर्ट। अब हमारा जो इम्पोर्ट था उसके अंदर भी लिबरलाइजेशन किया गया, इंपोर्ट पॉलिसीज़ को, लाइसेंसेस को भी लिबरल बनाया गया, जिसके थ्रू इजीली इंपोर्ट किया जा सके दूसरी कंट्रीज से। नेक्स्ट था आपका रैशनलाइजेशन ऑफ टैरिफ स्ट्रक्चर। अब हमारे पास जो भी टैरिफ स्ट्रक्चर्स थे उनको दोबारा से कह सकते हैं बनाया गया, रेगुलेट किया गया, उनको कम कर दिया गया पहले के मुकाबले, क्योंकि अगर आपके टैरिफ ज़्यादा है तो उस कंडीशन में आपकी कंट्री के अंदर कोई भी दूसरी कंट्री आकर इन्वेस्टमेंट नहीं करेगी। तो वहाँ पर क्या किया गया, और ना ही हमारी कंट्री के जो इन्वेस्टर्स है दूसरी कंट्री में अपना एक्सपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट करेंगे। तो उसकी जो भी टैरिफ स्ट्रक्चर थे उसको भी कम कर दिया गया कंपैरिजन टू आपके पहले के। नेक्स्ट था आपका import by export house and trading house. अब अगर कोई इंपोर्ट करना चाहता है तो उसके लिए उस प्रोसेस को भी इजी बना दिया गया। अब जो इंपोर्ट होने लगा वो कह सकते हैं एक्सपोर्ट हाउसेस और आपके ट्रेडिंग हाउसेस के थ्रू इंपोर्ट होने लगा। इनके थ्रू क्या था कि अब आप इजीली अपने एक्सपोर्ट को या इंपोर्ट को कर सकते हो without any restriction, without any approval. Next था आपका simplification of export promotion council scheme. अब आपकी जो ईपीसीजी थी, आपकी जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल स्कीम्स थी, इसको भी कह सकते हैं एक तरह से और बेटर बनाया गया। इसमें फ्लेक्सिबिलिटी दी गई हमारी थर्ड पार्टी को एक्सपोर्ट के लिए, मतलब जो पहले परमिशन थी उसको और इंक्रीज कर दिया गया और फ्लेक्सिबल बना दिया गया, जिसके थ्रू अब कोई भी हमारा जो एक्सपोर्टर है, इंपोर्टर है, इसका इजीली यूज कर सके इस स्कीम का। इसके साथ ही आपके बहुत सारे जोन्स को डेवलप किया गया, आपके पार्क्स को डेवलप किया गया, आपके यूनिट्स को डेवलप किया गया, जिसके थ्रू कि हम इजीली एक्सपोर्ट या इंपोर्ट किया जा सके। अब इन इन यूनिट्स के अंदर आप कह सकते हैं ई ओ यू एस कह सकते हैं, मतलब export oriented units, E P Z की बात करें, एस ई जेड की बात करें, मतलब बहुत सारी यूनिट्स को डेवलप किया गया जिसके थ्रू की एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को स्पेशली बढ़ाया जा सके। तो ये आपके क्वेश्चन खत्म होते हैं। I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको कोई इशू है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर मुझसे पूछ सकते हैं। और अब आप मुझे मेरे नोट्स और अपडेट्स के लिए टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, good bye friends.